समान काम समान वेतन मुद्दे के फैसले के बाद अब सुप्रीम कोर्ट के फैसले से संतुष्ट नहीं हैं नियोजित शिक्षक। समान काम समान वेतन मुद्दे पर नियोजित शिक्षक संघ 18 जुलाई को हड़ताल पर रहेंगे। ये बड़ी खबर SIKSHA SUDHAR रोजगार आपको दे रहा है। शिक्षक संघ 18 को स्कूल बंद रखेंगे, ये खबर आ रही है पटना के प्रतिष्ठित अखबार से और पूरे BIHAR के नियोजित शिक्षक संघ की तरफ से ये खबर आई है कि अब स्कूलों में 18 जुलाई को तालाबंदी रहेगी। इस खबर के आने के बाद नियोजित शिक्षक संघ की तरफ से अब ये भी बयान आ रहा है कि सरकार पर दबाव डाला जाएगा समान वेतन मुद्दे पर। सुप्रीम कोर्ट से जो फैसला आया है यू यू ललित की बेंच की तरफ से कि समान काम के बदले समान वेतन नहीं मिल सकता BIHAR के नियोजित शिक्षकों को, इस फैसले के विरोध में अब उठ खड़े हुए हैं नियोजित शिक्षक और रविवार को उनकी मीटिंग हुई और बैठक में ये फैसला लिया गया कि स्कूलों में तालाबंदी सांकेतिक रूप से ये सरकार को बताने की कोशिश है कि अब समान काम के बदले समान वेतन चाहिए नियोजित शिक्षकों को। बड़ा सवाल है, 18 जुलाई को जो तालाबंदी होने जा रही है वो सुप्रीम कोर्ट के सर्वोच्च न्यायालय के फैसले के विरोध में तालाबंदी है, पर क्या संविधान इसकी इजाज़त देता है कि सुप्रीम कोर्ट के सर्वोच्च न्यायालय के फैसले के विरुद्ध तालाबंदी हो सकती है? संविधान इसकी इजाज़त नहीं देता और ये एक समस्या बनकर खड़ा हो सकता है भारत के संविधान के लिए और कानून व्यवस्था के लिए, क्योंकि अभी तक सुप्रीम कोर्ट के फैसले का विरोध नहीं किया गया था। अब देखना ये होगा कि सरकार और कोर्ट इस पर क्या कार्रवाई करती है। शिक्षक संघ 18 को स्कूल बंद रखेंगे। नियोजित शिक्षकों को पूर्व के शिक्षकों की तरह वेतनमान एवं सेवा शर्त की प्राप्ति की मांग को लेकर शिक्षक संघ आंदोलन करेंगे। इसके लिए शिक्षक संघ ने रविवार को बैठक कर 18 जुलाई को सारे स्कूल बंद रखने की घोषणा की है। यह जानकारी नियोजित शिक्षक संघ की तरफ से आई है कि स्कूलों में 18 जुलाई को तालाबंदी की जाएगी पूर्व के शिक्षकों की तरह वेतनमान देने के लिए। अब देखना ये होगा कि स्कूलों में तालाबंदी का क्या असर होता है और सरकार और हाई कोर्ट सुप्रीम कोर्ट इस पर संज्ञान लेकर आगे क्या कार्रवाई करती है। मांग जायज़ है, जब एक जैसा काम करवाया जाए तो एक जैसा वेतन भी मिलना चाहिए।
पिछले दिनों पंजाब और हरियाणा के कर्मचारियों द्वारा समान काम समान वेतन केस किया गया। कर्मचारियों का कहना था कि एक जैसे कार्य करने के लिए एक जैसे वेतन उपलब्ध होने चाहिए और सुप्रीम कोर्ट के ही अलग बेंच ने फैसला दिया कि समान काम के बदले समान वेतन मिलना कर्मचारियों का अधिकार है। पर BIHAR के नियोजित शिक्षकों के मामले में फैसला पलट गया और सुप्रीम कोर्ट ने समान वेतन देने से इनकार कर दिया। एक ही जैसे दो केसों में अलग अलग फैसला अचंभा पैदा करता है और इसीलिए शिक्षकों में रोष है। SIKSHA SUDHar रोजगार हर कदम आपके साथ। ताज़ा अपडेट के लिए बने रहिए हमारे साथ।